गुड मॉर्निंग बच्चों देखिए हमने अभी तक दो क्लासे हमने टोपिक की पड़ी है यूनिट एंड मेजरमेट मात्रक एवं मात्रक एवं मापन देखिए यह फिजिक्स का मैंने पहले भी कहा था सबसे ज्यादा संडा मेंटल और जरूरी टोपिक है जरूरी क्यों है हमें कुछ बैसिक जानकारी चाहिए होती जो अक्सर ही पूछी जाती और काम में आती है तो हम बात कर रहे थे ऐसाइज जो यूनिट पद्धती है ठीक है उसके बारे में हमने कहा था इसाइज पद्धती क्या है पिछली class में साथ और मत्रपुन मूल मात्रखों के बारे में बात की दूरी का मात्रख worlds दूरी यान व्यलेंध का मात में लिखा था समैंसे इसके रिम्य सुत्र विखा था इसके लाव जोती तीरता केंडेल इसके लाव ओर पताती महत्रा मौल ठीक है तो यह सब बहुते मत्रपूर्ण चीजे थी और टेंपरेचर का जो कहली होता है वो क्या होता है ठीटा तो बेटा देखो यह साथ आपको रटवा याद होने चाहिए आपसे कुछ पूरक मात रख तो दीखिए हैं एसे कूं से मात रखें जो ना तो मूल होते हैं और विटपन होते हैं मतलब दोनों ही केटिगरी में नहीं रखा जाता है यह हमारे कौन यह हमारे कौन एंगल्स एसी चीजें बहुत ही ग्राशियां है जो फिजिक्स में यूज होती है तो उन तो मूल में रखा जाता है विद्पन में रखा जाता है अभी में आपको बता हूं में लेकि जब हम इसे डीटेल में पड़ेंगे तब अभी केवल हम बात कर लेते हैं यह क्या और कौन-कौन से यह हैं तो बीटा देखिये दो तरह के पूरक मात रखें सबसे पहला जो होगा याद रखेगा सम्मतलिय कोंड कौन सा कौन सम्मतलिय कोंड बाद में इसे पूरा समझेंगे पढ़ेंगे पहले में बता देता हूं बेटा एंगल आपने देखा होगा समतल में tui somatbil बना रहा हूं तो यह इसको क्या बोलेंगे इस कोण को समतलिय कोण और जो हमारा दूसरा प्रकार होगा गन कोण कोण सा होगा गन कोण यह आज तक आपने नहीं पड़ा है पहली बार आप 11 कि इसमें इसे पड़ेंगे और वेसे यह 12 तक दुबारा काम भी नहीं आता इतना मतवपूर्ण नहीं एक मैट्स में भी आपके ना के बराबर ही इसका यूज है तो हम केवल इसको समझ लेंगे और यह क्या है बस इतना ही यह पूछा जा सकता है तो सुने समतलिय कोण आपने भचपन से कोणों को जब देखा तो कोण पर हम कोण की जो मात्र के वह हम क्या लिखते थे आप कहोगे सर डिगरी लिखा करते लेकिन हमें असान भी लगती है और समझ में भी डिगरी आती है लेकिन आप बेटा ध्यान रखिये फिजिक से और मैस से फिजिक सोर मैस के बहुत सारे कॉंसेप्स ऐसे हैं जो केवल डिगरी से सौर्व नहीं होते हैं तो उनका नया रूप आपको छोटी ग्लास में भी मैस नबे डिगरी याने पाइब टू एक पाइब यापको जानकारी है तो पाइब लिखते हैं तो उसका जो मात्रक होता है वो क्या होता है वह याद रखिएगा इसका जो मात्रक होगा उसका मात्रक होगा वो क्या होगा सबत्द करेंगे वह क्या होगा सब्सक्राइब करने की करेंगे समय मन आपा है तो उसका मात्रक क्या होगा पाई रेडियन या आप सिर्फ रेडियन बोलो जब मैं आगे आपको घंकौन पढ़ाऊंगा भी पढ़ाऊंगा जब मात्रकों की परिभाश है चालोंगी तब इसे दोबारा टोपिक डाल के पढ़ेंगे तो जो घंकौन होगा वाद में समझाऊ स्टेरेडियन ना के बराबर यूज होता है होगा भी नहीं मेरे इसाफ से बहुत कम चांस है कुछ पढ़ें कभी जीवन में तो इसको जादा मत्व में देना भी नहीं है तो यह जो दो थे वह क्या थे पूरत मात्रक अब इसके अलावा हमारे कहीं क्या होते हैं क्या थेértंट मालत है तो पेटा दो चार देदू कर बनते हैं मात्रक निर्मित किसे हो T इसको को बच्था कर शकुत बढ़ेने नहीं निर्मित होते हैं यह तो पत्रक में ले लेता हूं कुछ उधारण में लेता हूं वो ले लेता हूं एक लेता हूं मैंने पहले बताया था बल बल क्या होता है बल बल का जो मात रखे बल का पहला उधारण लेता हूं बल का मात रख वो तो होता है न्यूटन क्या होता है न्यूटन लेकिन यह बना के से बना के इस जो मात्रते कि वह क्या हुगा किलोग्राम इसका 1302 स्क्वाेर्ट इसको किसे लिखेंगे हैं इनौकर या ऐसक बटेगा दिन्सक्वाराद आप उपर जासकते हैं इसको लिख सकते हैं किलो ग्राम वीटर सेगंड 600 202, माइनस टू तो दोबारा समझ लो क्या हुआ एफ मीटर एम यह द्रवेमान का क्या होता है किलोग्राम और त्वरण यह मतलब त्वरण क्या होता है मीटर पर सेगंड स्क्वायर किसको पता नहीं हो याद कर लो इसको समझ लो अच्छे से ठीक है चलो दूसरा उदारण में ल करें लेता हूं कारियए का लगा मात रखोता है अहुद होता है। नहीं मात रखो ओधारन के किए किलोग्राम मीटर सेकेंड माइनसस टू रभी साथ में क्या आजेएगा दूरी यह क्या होता है विस्थापन क्या होता है टो इसको ले достep cosmos के लिए कुन से ज्ञान दीजिए का विक लिए क vi के लिए में किलोग्राम मीटर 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 मीटर-रस वैंत ओ सबैत क्या होग इसके मातरक कर्राइब कहीं सारे हमारे पास μघूद है देखिए चलो एक वह मैं हृब स्मपल साल लेता हूं क्या अवेश का मातर क्या आपको पता है क्या है क्या लेकन वेट बात बता हो क्या इसको में क्यों कुम रावर राई टी नहीं लिखता हूं इक है का मतलब सम्झाने कोश्व किए वेसे तूमें ढारेक् भी लिख सकता था अब हम तीनों मात्रक के प्रकार पढ़ लिए अब हम कुछ मूल मात्रकों की इंपोर्टेंट एक्जाम में पूछे जाने वाली परिभाशों पर बात करेंगे वह देखिएगा